Zee 24 तास का Maharashtra Ek Paul Pudhe प्रोग्राम अभी मुंबई में चल रहा है। ये प्रोग्राम में Maharashtra के बहुत बड़े जो नामी उद्योजक हैं वो हमारे साथ है। हम उनसे कुछ बातचीत करने वाले हैं। हमारे साथ माधव बाग के CEO आए और MD Rohit Sane sir है, गुना गाडगिल एंड सन के CEO Amit Modak sir है, Nature Care Fertiliser Private Limited के संस्थापक और व्यवस्थापकीय संचालक जयदेव बर्वे सर है। मेरा पहला सवाल रोहित साने सर से है। Maharashtra से आपका जो व्यवसाय है माधव बाग का, वो बढ़ाने के लिए Maharashtra सरकार की ओर से आपको क्या सहायता की जाती है?
ओके, वैसा देखा जाए तो सहायता बहुत काफ़ी हद तक बहुत अच्छी तरह से मिलती है, क्योंकि जिस प्रकार से मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को जो सपोर्ट मिलता है उसकी वजह से दवाइयाँ प्रोड्यूस करने के लिए अच्छे रॉ मटेरियल्स मिलना, ये भी सपोर्ट अच्छा होता है। एज वेल एज उसके लिए जो टेक्नोलॉजी लगती है, इंफ्रास्ट्रक्चर लगता है, उसकी अवेलेबिलिटी अच्छी है। एज वेल एज जो क्लिनिक्स हम अब निर्माण करते हैं, जो हॉस्पिटल्स निर्माण करते हैं, उसके लिए जो सहायता मिलती है वो अच्छी खासी तरह से होती है। Standardization about the manufacturing process, जैसे FDA के लाइसेंसेस होते हैं, उसमें काफ़ी सपोर्ट होता है। तो गवर्नमेंट की तरफ से अभी अच्छा खासा सपोर्ट मिलता है आयुर्वेदा इंडस्ट्री को, लेकिन आगे जाते हुए और अच्छा सपोर्ट भी मिल सकता है। अलग अलग स्कीम्स जो पेशेंट्स के ट्रीटमेंट के लिए मिलते हैं, जो एलोपैथी के लिए फ़िलहाल अवेलेबल होते हैं, सर्जरी के लिए अवेलेबल होते हैं, वही स्कीम्स अगर आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट्स के लिए अवेलेबल हो जाए तो आयुर्वेदा की इंडस्ट्री ये काफ़ी बड़ी हो सकती है। क्योंकि एक प्रकार का विश्वास जो गवर्नमेंट के सपोर्ट के बाद आता है, तो पेशेंट के मन में वो सपोर्ट निर्माण करना, वो विश्वास निर्माण करना, ये गवर्नमेंट अच्छी भली भांति से कर सकती है। और यही मैं अपेक्षा करता हूँ कि आने वाले दिनों में सरकार से यही उम्मीदें होंगी कि वो उतना सपोर्ट बनाए रखे और भी सपोर्ट आगे जाकर के इम्प्रूव कर दे, तो आयुर्वेदा की इंडस्ट्री काफ़ी अच्छी तरह से ग्रो हो सकती है।
अमित सर के आगे पास में आगे जाऊंगा। गोल्ड का जो डिमांड है वो बढ़ता ही जाता है, इसलिए सरकार की जो योजना है उनका लाभ आपकी तरफ पहुंचने के लिए पहुंचना जरूरी है, तो आप उसके बारे में क्या कहें?
सरकार ने यहाँ पे जो रोज़गार निर्माण करने वाले आर्टिजन्स है कि जो आज के दिन में मैन्युफैक्चरिंग का भी काम करते हैं, तो उनको सब्सिडाइज रूप में ज़्यादा से ज़्यादा मूड़ी मतलब कैपिटल अवेलेबल करके देना ज़रूरी है। उसके लिए सब्सिडाइज रूप से उनको फाइनेंस अवेलेबल करना ज़रूरी है, क्योंकि उसके वजह से वो ज़्यादा से ज़्यादा काम कर सकेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा रोज़गार निर्माण कर सकेंगे। और रोज़गार निर्मित बहुत ज़रूरी है आज के विकसित भारत के लिए। और सुरक्षा जो है वो तो सरकार हमें दे ही रही है, उद्योग को दे ही रही है, वो ऐसी ही रहे, यही अपेक्षा है। और क्लियरेंसेस जो है कम से कम इंस्पेक्टर राज हो, इसके बारे में सरकार ने सोचना चाहिए। पावर सप्लाई अच्छा है, सुरक्षा अच्छी है, टैक्स क्लियरेंसेस अच्छे है, एडमिनिस्ट्रेशन अच्छा है, लेकिन थोड़ी सी लीजरता या जो क्विकनेस चाहिए, एफिशिएंसी चाहिए, वो थोड़ी सी ब्यूरोक्रेसी में आनी चाहिए, ऐसा अपेक्षा है।
Same question Jaydev sir.
नमस्कार। हम लोग जैव खेती में काम करते हैं। जैविक खेती आजकल सबको पता है, क्योंकि हम जो खाना खा रहे हैं, क्योंकि 1960 में हमारे यहाँ पे ग्रीन रिवोल्यूशन चालू हो गया, उसके बाद केमिकल फर्टिलाइजर्स और पेस्टिसाइड्स भारत देश में अंदर आना चालू हो गया। आज ऐसी स्थिति है कि हम लोग बहुत ज़्यादा मात्रा में रासायनिक खाद या तो फिर पेस्टिसाइड्स का इस्तेमाल करते हैं। हमको ये भी देखने को आजकल मिल रहा है कि कैंसर जैसी बीमारियां बहुत फैल रही है। तो इसको कंट्रोल करने के लिए हमारा लक्ष्य ये है कि हमारी जो खेती है वो जैविक होनी चाहिए। ये जो विषय है वो हम लोग 1997 से लगातार इसके विषय में हम लोग काम कर रहे हैं। शासन के माध्यम से इसके ऊपर प्रसार प्रचार होना वो काम अच्छी तरह से चालू है। जो हमारी ऑर्गेनिक जो इनपुट्स है, जिसको हम लोग जैव निविष्ठा बोलते हैं, तो उसके लिए एक प्रमाणीकरण, उसका एक सर्टिफिकेशन, उसको स्टैंडर्डाइज करना, ये विषय में शासन बहुत बड़ी मात्रा में काम कर रहा है। ये काम आगे भी बढ़ना चाहिए। और ये ऐसे जो फार्मर्स है जो खेती इस प्रकार से कर रहे हैं, उनका एक ब्रांड विकसित होना, मतलब वो उपजाऊ तो कैसे करना है वो अच्छी तरह से जानते हैं, उनको उनका ब्रांड बना के उनकी जो व्यवस्था है वो निर्माण करके उनको अच्छा वैल्यू एडिशन देने के सहयोग में शासन ने कुछ ना कुछ तो करना चाहिए। ये मेरी डिमांड है। Thank you.
मैं रोहित सर से पूछना चाहूँगा, Maharashtra में जो कॉलेजेस है उनमें आयुर्वेदिक कॉलेज की जो संख्या है और जो सीखने वाले स्टूडेंट है वो आने वाले जो पीरियड है उसमें आपके लिए उनसे क्या अपेक्षा है?
पोस्ट सर्टिफिकेशन अगर उन डॉक्टर्स को और अच्छा स्कोप मिले और अच्छा अगर उनको एक्सपोजर मिले विद the patients, तो मेरे हिसाब से वो एक्सपीरियंस एक प्रकार का निर्माण हो जाता है डॉक्टर के माइंड में, and that gives a excellent capacity building का एक्सरसाइज हो जाती है। That will help the whole industry to grow in the future.
Sir, जब भी सोने की बात आती है तो सिक्योरिटी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। Maharashtra सरकार की तरफ से आपके बिजनेस के सिक्योरिटी के लिए क्या योजनाएं लाई हुई है, उनका लाभ आपके इधर पहुंचता है क्या?
अलग सी सिक्योरिटी योजना तो नहीं बनाई जा सकती है, लेकिन जहाँ पे भी सराफी बाज़ार फैले हुए हैं वो एरिया में पुलिस सिक्योरिटी और जो सिक्योरिटी सिस्टम्स है, अलार्मिंग सिस्टम है या सीसीटीवी सिस्टम है, वो शासन ने लागू करके रखी है और उसके वजह से वो एरिया में कंट्रोल हो रहा है। अभी ज्वेलरी पार्क जैसे उन्होंने जो प्रकल्प लाने की चर्चा हो रही है, वो ज्वेलरी पार्क आता है तो एक ही जगह पे पूरा सिक्योर्ड मार्केट एक क्रिएट हो सकता है और वहाँ पे सिक्योरिटी बन सकती है। सिक्योरिटी ये स्पेशलाइज सब्जेक्ट है, तो सिक्योरिटी के लिए मैन पावर क्रिएट करना, प्राइवेट सिक्योरिटी सेक्टर के लिए मैन पावर क्रिएट करना, वो भी स्पेशली ज्वेलरी सेक्टर के लिए क्रिएट करना, ये शासन ने उसमें ज़्यादा से ज़्यादा इनिशिएटिव लेना चाहिए, ऐसा मेरा सोचना है।
अगला सवाल आपके लिए है, Maharashtra सरकार की जो जल सिंचन योजना है उसका बेनिफिट आपको कैसे मिलता है?
खेती की अगर बात करें तो पानी के बिना खेती नहीं हो सकती, ये तो भली भांति सब लोग जानते हैं। मिट्टी और पानी, हम लोग बोलते हैं इसी मिट्टी से जन्मे हैं, इसी मिट्टी में जाना है, तो वो मिट्टी का जो रूप है उसको बनाए रखे। पानी की मात्रा की अगर हम लोग बात करें तो पानी के बिना खेती नहीं हो सकती। मैं जो एरिया से आता हूँ वो जो एरिया है वो वीटा है, सांगली डिस्ट्रिक्ट, Maharashtra, वेस्टर्न Maharashtra. तो वहाँ पे जो हमारे जो चार मतलब जो तहसील है वहाँ पे पानी की व्यवस्था एकदम बहुत ही कम थी। हमारे जो स्वर्गीय आदरणीय अनिल राव जी बाबर, हमारे जो एमएलए थे वहाँ के, उन्होंने बहुत 10 साल में काम किया। टेम्बू करके एक जो योजना थी उसका निर्माण किया और कृष्णा रिवर से वो लिफ्ट इरिगेशन का पूरा पानी उठा के आसपास के सभी 4 तहसील में उसको पहुंचा दिया है। पानी आने के बाद वहाँ के जो खेती करने वाले जो हमारे जो फार्मर्स हैं और वो जो किसान लोग हैं, उन्होंने बहुत अच्छी तरह से खेती करना शुरुआत कर दी। अभी जो हमारा जो जीडीपी है वहाँ का एरिया का अगर लोग हम बात करें तो वहाँ पे हम लोग ग्रेप्स हम अच्छी तरह से बनाते हैं, अंगूर मतलब जो बोलते हैं पोमेग्रेनेट है, उसके बाद गन्ना अच्छी तरह से इन लोग उगाते हैं, ऑर्गेनाइज सेक्टर वहाँ पे है। तो वहाँ का जो आर्थिक जो नियोजन है इन लोगों का वो अच्छी तरह से मतलब वो बढ़ गया है। पानी के बिना ये हो नहीं सकता, ये शासन को भली भांति शासन भी जानता है और इसी प्रकार से Maharashtra शासन अच्छी तरह से पानी की व्यवस्था करने में जुटी हुई है। Thank you.
धन्यवाद सर हमसे बातचीत करने के लिए।